आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Tata Steel स्टॉक के बारे में। कल के ट्रेडिंग सेशन में हमने आपसे कहा कि इस समय मेटल सेक्टर एक रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कर चुका था और इस समय देखेंगे तो मार्केट में काफी वोलेटिलिटी दिख रही है, जिसके कारण कंटिन्यूस पिछले कई दिनों से हमने आपको कहा कि जब तक मिनिमम ये स्टॉक 108 के ऊपर का क्लोजिंग नहीं देता है तब तक के लिए रिमेन कंसोलिडेशन रहेगा। इस समय ये स्टॉक 20 एमए के आसपास के प्राइस पे ट्रेड करते हुए दिख रहा है और 104 के लेवल को ब्रेक करता है तो एक पेनफुल डाउन ट्रेंड दिख सकता है और 96 90 तक के लेवल्स दिखेंगे। हालांकि अगर इस स्टॉक को more than 3 to 6 month के लिए रखते हैं तो इजीली इस स्टॉक में फ्रॉम अगर 90 जाता भी है तो वहां से 130 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। इस समय short term trader Tata Steel को इग्नोर करेंगे और अगर 100 के नीचे आता है तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है कैश सेगमेंट के बायर के लिए जो निवेश करना चाहते हैं। एक दूसरा स्टॉक जो पर्सनली मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा, मैंगलोर केमिकल। हमने हमेशा जिस किसी स्टॉक में न्यूज नहीं रही या ट्रेंड कंसोलिडेट रहा तो हमने आपको एक फ्रेश स्टॉक बताया जिसका रिटर्न काफी बेहतर रहा। पास्ट में हमने आपको एसीई, मान इंफ्रा जैसे कई स्टॉक्स बताए और आपने देखा कि रिजल्ट काफी बेहतर रहा है। इस समय मैंगलोर केमिकल देखे, ह्यूज कंसोलिडेशन के बाद इसने 120 के आसपास का एक बेस बनाया है। यहां से 150 तक के इजी लेवल्स।